पूरी पोस्ट मैं आपको पढ़कर बताऊंगा यहां पर दिखाना जाओंगा प्रिया अनुदेशक साथियों नमस्कार 29 दिसंबर की सच्चाई साथियों 29 दिसंबर 2021 को होने वाली लखनो कारिकरम में जिसमें माननी मुख मंत्री जी गोष्णा करेंगे उसमें अनुदेशकों, शिक्षामित्रों, रस्योईयों के मान्दे वरेदिगी गोष्णा की जाएगी अनुदेशकों के मान्दे में जो सरकार की मन्शापता चल रही है संबवता 1000 से 2000 तक ही मान्दे बढ़ाया जाएगा ये भी अभी इसपश्ट नहीं है, गोष्णा के तिन ही गोष्णा में ही किलियर होगा अभी हर साल कुछ इंक्रिमेंट होता रहे, इस पर विचार चल रहा है ये भी अभी इसपश्ट नहीं है, इस से बेटर बर्तमान सरकार कुछ भी करने के मूड में नहीं है बजट और कोविट का हवाला दिया जा रहा है, ये बहतर तरीके से जानते हैं और बेटर को में भी इसका एहसास करा दिया गया है, कि एक हजार से दो हजार की बड़ोती का विरुद होगा, किया जाएगा लेकिन जब उच्छ नियाले घंड पीट लखनौबा इलावा दोनों के सिंगल वैंच के आदिशा नुसार हम अनुदेशकों को मार्च 2017 से 17,009 परसेंट बियाज के साथ मिलना चाहिए, इससे कम की बड़ोती नियाले के फैसले और हम अनुदेशकों के साथ भद्दा मजाक है जिसके कारण ये लोग मुखमंत्री जी के कारिक्रम को शाट में कर लिये हैं के वाल लखनौ जनपत के अनुदेशकों को रसोईयों को बुलाया जा रहा है वा संगटनों के समस्त जलाय द्रक्षों वा प्रदिस पतादिकारियों को जिससे की खाना पूर्ती कर गोशना की जा सके कई लोगों द्वारा अन्दिश्क शातियों को नियमती करण बासमाज उनकी जोटी घुटी पला कर सुलाया जा रहा है अभी भी उन लोगो द्वारा बताया जा रहा है कि 29 को मुख मंत्री जी नियमती करण का गोशना करें लेकिन अभी तक हुई मानिए वेसिक शिक्ष्य मंत्री वा अधिकारियों की बैठक में इनकी मन्शा नियमती करण के लिए दूर दूर तक नहीं दिख रही है खेर इन साथियों का ब्रहम भी 29 दिसंबर को श्पष्ट हो जाएगा ऐसा नहीं है हम सब नियमती करण नहीं चाहते हैं हम सब भी नियमती करण चाहते हैं परंतु इस सरकार की अभी तक ऐसी कोई मन्शा नहीं दिख रही है कल से अनुदूशकों साथियों को के द्वारा पूछा जा रहा था कि कल का समचार क्या रहा मुलाकात हुई क्या सत्ता यही सत्ता थी मैंने आपको बदा दिया अब मैं वो लेटर आपको दिखाना चाहाँगा जिसमें पच्चिस दिमद्वारा इसकी इसको आदेश किया गया है और इसमें है कि महोद अवगत कराना है कि वेश्क शिक्षा भ्याग उत्तवपरिस द्वारा संचालित परशदिये विद्यालों में अंत्मध्यान भोजन के योजना अंतरगत कारतरसोई यूं इबं परशदिये विद्यालों के अन्युषम को सम्मेलन कारी करम दिनांक उन्तिस बारा दोजारी किसको प्रादा दस वजे से आयोजित है तत करम में आपको निर्देशित किया जाता है कि निमलिखित बिवरण के अनुसार जन्रपद लखनों के खंड शिक्षादगारी अपने विकास खंड के रोसोयों एवं अंदेशों को लाने इवं ले जाने हे तू नोडल अधिकारी नियोक्त रहेंगे यहां पर आपको बताना चाहेंगे कि सिर्फ और सिर्फ लखनों की लखनों जिला की जितने भी खंड शिक्षादगारी हैं वो ही बुलाए गये हैं वही वहीं कि अनुदेश शिक्षा सोया और शिक्षा में तर बुलाए गया है मैं उसको भी अभी आपको दिखाऊंगा एक मेरे पास पोस्ट है मैं उसको आपको आदेश के द्वारा में बताऊंगा कि कहां कहां से बुलाए गया है आगे कपड़ते हैं कारिक्रम प्राता दस वजे से मानिये मुखमंत्री जी की गर्मय मयुपस्तिती म सम्मान होना है अता प्राता साड़े आठ वजे तक रसोईय संग प्रनिदियों पदादिकारियों के साथ रसोईयों को लाने इवं बापस ले जाने की विवस्ता सुनिशित करें बरतमान में शीत लहर ऑबलिक सर्दी इवं कोड़ 19 प्रोटोकाल का अनुपान सुनिशित कर करते हुए सुरक्षा की दरश्टी से यह दिहान रखा जाए कि ऐसे रसोईयों का चैन पर कारिकरम इस्तल पर लाया जाए जिनके साथ बच्चे नहीं हो ताकि किसी बरकार की अप्रिये घटना घटित ना हो ये एक सावधानी के लिए इन्होंने बात लिखती है साथी समझ जी इस चीज को समझने की कोशिश कीजिए कि उन्होंने साफ लिखाया कि जिनके बच्चे साथ में हैं वो बच्चों को ना लाएं और ऐसी रसोईयों को ना लाएं जिनके बच्चे हैं उनको घर पर ही रहने की सला दी जाए क्योंकि कोई भी अगर अप्रिये घटना होती ह उसमें बच्चों महिलाओं की सुरक्षा को लेकर प्रशिन चिन लगता है साथियों यहाँ पर नीलम अपने देशक जी है यह उन्होंने यह लेटर लिखा है आप देख सकते हों और पच्छी सतारीक को यह रिलीज हुआ है जारी किया गया है और इसमें कहा गया है साथियों बताएंगे किसी भी अन्जिले को प्रदेश के किसी भी अन्जिले को अभी फिलाल लिखेद आर्डर के द्वारा नहीं बुलाया गया है चाहिए वो सिक्षामित्र हों रसोया हों अनुदेशक हों कोई भी ये सिर्फ लखनों का आदेश है और लखनों के रोश्रियान देशों को ही बुलाए गया है। यहाँ पर एक और बताना चाहिए योगी आदित नाजी ने अपने आफिशियल ट्यूटर हैंडल से क्या लिखा है देखी। यहाँ पर एक और पोस्ट दिखाना चाहेंगे हम यह आप देख सकते हो न्याय में देरी कभी-कभी अन्याय जैसी योगी इन्होंने अपना यहाँ पर बयान दिया है। न्याय पालिका के पृति सबका सम्मान है और हम भी उन समवैधानिक बादताओं से बंधे हैं। स्वभाविक रूप से अगर न्याय में देरी होती है तो लोगों को निराश निराशा हाथ लगती योगी आदितनात मुकमंत्री उत्तरपरतेश। यहां पर आपको थोड़ा सा पढ़के बताएंगे अयुद्या से हैं पिशे समवधात लखनों। अयुद्या मामला एक सीरशक है समय पर मिला नियाय उत्तम नियाय मारा जाता है नियाय में देरी कभी कभी अनियाय के समान हो जाती है जी हां महराज जी आपने विलकुल सही कहा आप बहुत विद्वान हैं और करोना के सागर हैं आपने सही विलकुल कहा है लेकिन महराज ज यहाँ पर आपको निवेधन के साथ, यहाँ पर करवद निवेधन के साथ आप से सूचित करेंगी, आज हम को साड़े चार पौने पांस साल, कह सकते हैं पांस साल हो गए हैं, लेकिन हमारा भविश अभी भी अधर में लटका है, आपने ही वादा किया था अपनी रैलियों मे कि हम 17,000 मान दे देंगे निमिती करण पर विचार करेंगे निमित करेंगे राजना सिंग ने भी अधिकार बचाओ रेली में भी कहा था कि हमारी सरकार आएगी तो हम अनुदेशकों को निमित करने का काम करेंगे पिर महराज जी यहां तक आज समय बीच जा रहा है 22 आ रही है 2022 सेलेक्शन भी बिलकुल सरपे हैं लेकिन हमारे नियाय में देरी हुई है जैसा कि आप ही कह रहे हो और हमें हमारे साथ अन्याय हुआ है इस अन्याय को हम कैसे बरदस्त करें अब सिर्फ और सिर्फ इसका एक ही कर सकते हो कि आप हमारे अंदेशक भाईवानों को उन्हीं खेपद पर नियमित करें और जो माननी नियालेने जो नियाय का मंदिर कहा जाता है उन्होंने जो आदेश किया है आपको आपकी सरकार को आदेशित किया है कि 2017 से 9% व्याज कि इनका 17,000 मान्दे भुकतान किया जाए लगवच 6,000,000,000 रुपए 7,000,000,000 रुपए बना इन अन्देशक भाईवेनों का उसे तुरंट आप भुकतान करवाएं और निमत करते हुए इनके भविश्च को सुरक्षित करें और अपने जो मान सम्मान है उसमें चारचान लगवाएं हम सदा हम आपकी जयायकार करते हैं करते रहेंगे और की थी महराथ जी आपी निकार आपी के साबसे आपी के अनुसार हम यह समाचार आप तक भचाने ही कोशिश कर रहे हैं अंदेशक भाईवों को नियाय दे नियाय पालिका का संस्मान करें नियाय के मंदिर का सम्मान करते हुए अपनी बात को पूरा करें अपने वादों को पूरा करें इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेना चाहूंगा इस वीडियो के अंत में बस यही कहता हूँ कि 29 तारीक को आपको सभी को जिन जिन को बुलाया गया है वो जाएं कारिकरम में लेकिन अपनी मांग सिर्फ निमती करन से अलावा और कुछ ना रखें यही मेरा अनुरोध है सभी अंदुशक परिवार से रसुय परिवार से शिक्षमित्र भाई बैनों से कि आपको आपका हक स सम्मान दिलाया जाए अनुरुषक भाई बैन निमती करन के लावा और कुछ भी ना बात करें सिर्फ निमती करन की बात करें मिलते हैं साथियों किसी और अपडेट्स के साथ तब तक लिए अपना ख्याल रखिए जय हिन जय भारत वंदे मातर में